हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रियंका और स्वागत है आपका मेरे किचन में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं रेस्टोरेंट ढाबे जैसा dal tadka घर पे बनाने की रेसिपी। काफ़ी आसान रेसिपी और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। रेस्टोरेंट या ढाबे जैसा dal tadka बनाने के लिए हम लेंगे आधा cup तुअर की दाल यानी अरहर की दाल। अब दाल को ना हमें पंद्रह मिनट के लिए पानी में भिगो कर रख देना है। इससे क्या होगा कि दाल पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पे मैंने दाल को अच्छे से भिगो लिया है। अब इसे हम पानी से साफ़ कर लेंगे। दाल हमारा तैयार है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो प्रेशर कुकर को मैंने गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया था। ये गर्म हो गया है। इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच तेल। साथ ही इसमें डालेंगे दो तेज़ पत्ता, थोड़ा सा हींग पाउडर, एक चम्मच जीरा और तीन हरी मिर्च। एक मिनट इन्हें हम पका लेंगे। इसे पकाने के बाद हम इसमें डालेंगे करी पत्ता और बारीक कटी हुई अदरक लहसुन। अदरक लहसुन को हमें लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। आप चाहें तो इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, बट बारीक कटा हुआ अदरक लहसुन का टेस्ट ना ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए आप कोशिश कीजिएगा कि बारीक कटा हुआ ही अदरक लहसुन डालें। अदरक लहसुन को थोड़ा सा पक जाने के बाद हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज। इसे हम तीन से चार मिनट पका लेंगे, मतलब लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक प्याज को पका लेना है हमें। अब प्याज हमारा पक गया है, ये देखिए। इसमें हम डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर। जितना मैंने प्याज लिया है उतना ही मैंने टमाटर भी लिया है। इक्वल क्वांटिटी में डालना होता है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक कि हमारा टमाटर अच्छे से गल न जाए। तो इसी तरह से हम बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तो यहाँ पे प्याज और टमाटर दोनों हमारा पक गया है। इसमें अब हम मसाले ऐड करेंगे। मसालों में हम डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच garam masala और स्वादानुसार नमक भी डाल देंगे। अच्छे से अब इसे मिलाते हुए एक मिनट हम मसालों को भून लेंगे। मसालों को भून जाने के बाद हम इसमें डालेंगे ये भिगोया हुआ दाल। दाल को भी हम इन मसालों के साथ थोड़ी देर भून लेंगे। ज़्यादा इसे नहीं भूनना है, एक दो मिनट भून लेने से दाल बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसे ज़रूर याद रखिएगा। दाल भूनते समय आप गैस को लो फ्लेम पर रखिएगा, नहीं तो फिर दाल नीचे से चिपकने लगता है। अब दाल हमारा भुन गया है, इसमें हम डालेंगे पानी। तो आधा cup दाल के लिए मैंने इसमें ढाई cup पानी डाला है। अगर आपको दाल थोड़ी सी पतली रखनी होगी तो आप इसमें एक्स्ट्रा पानी डाल सकते हैं या फिर बाद में भी गर्म पानी करके डाल सकते हैं। पानी डालकर एक बार इसे अच्छे से मिला देंगे। अब इसका ढक्कन लगा लेंगे और मीडियम फ्लेम पर पाँच से छः सीटी लगने तक इसे पका लेंगे।
जैसे ही इसमें पाँच से छः सीटी लग जाएगी, गैस को हम ऑफ़ कर देंगे और इसे खुद ही ठंडा होने देंगे, बीच में इसे नहीं खोलेंगे। तो यहाँ पे अब हमारा प्रेशर कुकर ठंडा हो गया है, इसे हम खोल लेते हैं। तो ये हमारा दाल जो है वो रेडी हो चुका है, बहुत ही अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है। ये देखिए ढाई cup मैंने इसमें पानी डाला था तो दाल हमारी इतनी गाढ़ी बनी है। अगर आपको ये दाल गाढ़ी लग रही होगी तो आप इसमें गर्म पानी ऐड करके इसकी कंसिस्टेंसी को पतला कर सकते हैं, बट ये वाली दाल ना ऐसी ही अच्छी लगती है। दाल तो हमारी तैयार हो गई है, बट अभी हमें इसमें रेस्टोरेंट और ढाबे वाला फ्लेवर देना है। तो इसके लिए मैंने एक तड़का पैन गरम कर लिया है। इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच घी। घी जब अच्छे से मेल्ट हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे दो सूखी लाल मिर्च, बारीक कटा हुआ अदरक, लहसुन और थोड़ा सा हींग पाउडर। अब इन सबको हम तब तक पका लेंगे जब तक कि लहसुन और अदरक का जो कलर है वो लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, तभी इसका फ्लेवर एकदम रेस्टोरेंट ढाबे जैसा आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अदरक लहसुन का कलर चेंज हो गया है। बस थोड़ा सा हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मिला देंगे और चलते हैं तड़का लगाने के प्रोसेस में। तो रेस्टोरेंट या dhaba style dal tadka बनाने के लिए ना आपको ये वाला तड़का ज़रूर लगाना होगा, तभी वो फ्लेवर आ पाएगा। साथ ही चारकोल का धुआं भी लगाया जाता है, बट मेरे पास चारकोल नहीं था इसलिए मैं आपको नहीं दिखा पाई। बट आप ये तड़का ज़रूर लगा लीजिएगा, इसी से आपको रेस्टोरेंट ढाबा वाला फ्लेवर मिल जाएगा। तड़का लगाकर आप इसे थोड़ी देर के लिए ढककर छोड़ दीजिएगा ताकि अदरक लहसुन का फ्लेवर ना पूरी तरह से दाल में मिक्स हो जाए। फिर उसके बाद बहुत सारा धनिया पत्ती इसमें डाल दीजिएगा और बस दाल पूरी तरह से तैयार है। धनिया पत्ती डालकर हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और ये देखिए dal tadka हमारा तैयार है। लग रहा है ना एकदम टेम्पटिंग, बिल्कुल वैसा ही जैसा हमें रेस्टोरेंट ढाबे में मिलता है। कलर टेक्सचर बिल्कुल ही वैसा ही आप देख सकते हैं। अब आप इसे अपने घर पे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपका ये dal tadka कैसा बना। और हाँ, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye and thank you.